Good afternoon friends, how how are you? I think you are fine. So HPSC related update, क्योंकि कैंडिडेट्स बार बार पूछते रहते हैं कि मैम स्क्रीनिंग एग्ज़ाम कब होगा, स्क्रीनिंग एग्ज़ाम कब होगा, और इसके बारे में फ़िलहाल सरकार बिल्कुल चुप्पी साधे हुए है। फॉर्म फिल करवा लिए गए हैं, 2019 में भी ऐसा ही किया गया था, फॉर्म फिल करवा लिए गए थे, लेकिन इस टाइम को और आगे बढ़ाया जा रहा है। और उसके साथ साथ जो ये नेगेटिव मार्किंग और पासिंग मार्क्स वाला जो सरकार लेके आई है नई पॉलिसी, इसके अंडर बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आ रही है कैंडिडेट्स को, क्योंकि एक तो ऊपर से नेगेटिव मार्किंग कर दी, और नेगेटिव मार्किंग चलो ठीक है, एक हद तक ठीक है, उसके साथ साथ आपको पासिंग मार्क्स भी लेने ज़रूरी हैं, और अगर आप पासिंग मार्क्स भी ले लेते हो तो फिर भी प्रॉब्लम आ जाती है आपकी आंसर की के ऊपर। इतने इतने पैसे जो है उसके लिए जाते हैं। अगर आप आंसर की को रिवाइज़ करना चाहते हो, अगर आप अगर आप कोई भी ऑब्जेक्शन लगाते हो तो उसके ऊपर भी जो है आपको इतना चार्ज देना होता है, और उसके बाद भी आपको ये नहीं पता लगता कि फाइनल आंसर की कब आई, और उससे पहले आपका रिजल्ट्स जो है जारी कर दिया जाता है ताकि दोबारा से आप उसके ऊपर ऑब्जेक्शन ना लगा पाओ। और यही हुआ, एसडीओ के जो 600 पद थे उनमें सत्तावन पास हुए हैं, ओनली 57 वेटरनरी सर्जन की भर्ती में, जिसमें से 26 सवाल जवाब गलत मिले। अब आप ये बताओ कि 26 क्वेश्चंस के जवाब जो है आंसर की में रॉन्ग थे, तो ये किस तरह की भर्ती हुई? किस तरह से आप ये कह सकते हो कि इसमें बिल्कुल आप बिल्कुल क्लियर है पैटर्न, बिल्कुल हर एक चीज़, जैसा कि मुख्यमंत्री जी बोल रहे थे कि जो भी भर्ती होगी बिल्कुल क्लियर होगी, हर एक चीज़ के बारे में बताया जाएगा कि इस चीज़ के मार्क्स इतने लगे हैं। तो अब ये आप बता सकते हो कि इतने क्वेश्चंस गलत और उसके साथ साथ 600 पदों के लिए सिर्फ सत्तावन ही, या तो आप अगर नेगेटिव मार्किंग आपको लेनी है तो आप ऊपर की जो मेरिट लिस्ट है वो इस तरह से तैयार कीजिए कि ताकि कम से कम जो ये पद हैं ये पूरे फिल हो सके। इतने टाइम हो गया बच्चों को इस चीज़ का इंतज़ार करते हुए, तो इस चीज़ का देखो सभी विरोध कर रहे हैं और बात भी जारी है, क्योंकि भर्ती का जो वेट है बच्चे बहुत कई सालों से कर रहे हैं, लेकिन उसके बारे में मुख्यमंत्री साहब ना शिक्षा मंत्री को किसी भी चीज़ से के लिए कोई बस सिर्फ उस टाइम पीरियड को आगे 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 निकालने में लगे हुए हैं। अब ये नहीं पता कि कितनी कितना टाइम पीरियड रहता है, क्या कुछ इसका जो फिक्स पैटर्न है, कुछ भी नहीं इन्फॉर्मेशन इसकी दी गई है। तो यही अनुरोध है अपने वीडियो के माध्यम से, आप भी अपनी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिएगा ताकि हो सके तो आप इस मुद्दे को आगे तक ले जाया जाए। ये जो अब दिक्कत आ रही है वेटरनरी सर्जन की भर्ती के लिए, काश ऐसा ही हमारी भर्ती में ना हो, इसीलिए इसके खिलाफ पहले ही आवाज़ उठा दी जाए। तो आपका क्या मानना है, क्या सरकार सही कर रही है जो ये नेगेटिव मार्किंग का और उसके साथ साथ पासिंग मार्क्स के जो ने नया स्टेप सरकार ने लिया है, क्या आप इसके खिलाफ हो या साथ हो? आपकी जो भी राय है वो कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
ताकि और कैंडिडेट्स भी इसमें अपना सहयोग दे सके। और अगर आप इस चीज़ को गलत मानते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ने की कोशिश कीजिएगा और सरकार के इस बात का विरोध करने की कोशिश कीजिएगा। So thank you so much. Video अच्छी लगी तो like share and subscribe करना ना भूलें। Thank you.